गुड मॉर्णिंग दोस्तों मैं अनिता पांडे आप सभी का मेरे चैनल कुकिंग कम पोजिशन में बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपको आरुवेदिक हरवल्टी की रेस्पी बताने जा रहे हूँ यह हरवल्टी रोग प्रतिरोदक चमता को बढ़ाती है और इसको डेली पीने से आपकी हलकी पुलकी प्रॉब्रम्स भी सॉल होती रहेगी जैसे कि खासी जुकाम मलका बुखार यह गले में खरांस इत्या दी तो चलिए शुरू करते हैं दो को फैर्वल्टी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे इलाची एक पीस लॉंग दो पीस अस्वगंदा एक छोटा टुकड़ा दालचीनी एक छोटा टुकड़ा अद्रक या सोंट में से कोई साभी जो आपके पास अवलेवल हो स्यामा तुलसी या सिंपल दस से बारे पत्ते जायफर एक छोटा टुकड़ा पीपल वन पीस काली मिर्च टेन पीस तेजपत्ता वन पीस इन सामगरियों में से तुलसी पत्ता और अद्रक को छोड़ कर सारे सामगरी का चाहें तो आप और बना कर रख सकते हैं और डेली अपने यूज के अकोर्डिंग इसे हरवल्टी बनाते समय डाल सकते हैं अब तेज पत्ते को छोड़ कर और अद्रक ग्या सोंट में से जो भी लेना हो उसको लेकर सारी सामगरियों को इसमें डाल कर उसको अच्छे तरह से कूप लेंगे अब हम इस बरतन में दो का फरवल्टी बनाने के लिए तेज ग्लास पानी डालेंगे इसके बाद गैस को जला कर पानी को गैस के उपर रख देंगे अब हमारा पानी गरम हो चुका है अब हम इसमें तोसी पत्ता और तेज पत्तर डाल देंगे इस समय मैंने गैस की फ्लैम को फूल कर रखा है अब हम सारी कुटे हुए सामंग्री को इस में डाल देंगे हरवल्टी उबलने लगे तो गैस की फ्लैम को मीडियम कर देंगे और यह एक ग्लास बज जाए तब तक उबलनेंगे अब हमारी हरवल्टी बनकर तयार हो चुकी है अब हम गयस की फ्लेम को आफ कर देंगे देखिये मैंने जिस गलास से पानी लिया था उसी गलास में एक गलास में दो चमच हनी और एक गलास में ग्रेट किया हूँआ देर्ट चमच गुर डाला है आप अपने 24 के according गुड़ी या हनी का यूज़ कर सकते हैं अब हम दोनों ग्लास में हरवल्टी डालकर हनी और गुड़ को स्पून के हल्प से मिलाकर सर्व करेंगे देखिए हमारी हरवल्टी पूरी तरह से बनकर तयार हो चुकी है अब अगर चाहें तो आप ग्लास में सर्व करें या कप में डालकर सर्व पर सकते हैं आप इस हरवल्टी में अपनी 24 के according दो दो गुड़ नीगू डाल सकते हैं आप इस हरवल्टी को दिन में एक बार जरूर पीएं ये नहीं सिर्फ आपको छोटी मोटी परेसानियों से दूर रखेगा जैसे सर्दी जुकाम खांसी से दूर रखेगा बलकि आपकी रोग प्रतिरोधक शम्ता को भी बढ़ाएगा तो दोस्तों अगर आपको मेरी हरवल्टी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करना ना भूले मैं जल्द ही एक और वीजियो के साथ आऊंगी धन्यवाद